नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel MARKET MOVER पे। देखिए, सोलह रुपये का dividend देने वाला है ये शेयर और भारत की बहुत ही बेहतरीन oil and gas segment की एक बेहतरीन कंपनी देने वाली है और इसमें बड़े-बड़े टारगेट्स दिए जा रहे हैं। तो आप अभी इस स्टॉक पे पोजीशन बनाने से किस दिन आपको dividend मिल पाएगा, ये सारी चीज़ें इस वीडियो पे जानेंगे। साथ ही जानेंगे स्टॉक पे कहाँ-कहाँ क्या सपोर्ट है, कहाँ से बाइंग आनी चाहिए, ये सारी चीज़ें इस वीडियो पे इंक्लूड करूँगा। तो वीडियो के एंड तक देखिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। सोलह रुपये का dividend मायने रखता है, सिर्फ चार सौ रुपये का ये शेयर है और सोलह रुपये का dividend, और इससे पहले भी इसने सोलह रुपये का dividend दिया था 2020 में। और अगर आप देखेंगे तो 2019 में भी आठ रुपये का dividend है, ग्यारह रुपये का dividend. तो dividend देने में माहिर है ये कंपनी। जी हाँ, भारत की एक लौती company, none other than Bharat Petroleum Corporation Limited, BPCL के बारे में बात कर रहा हूँ। बीपीसीएल में आपको dividend मिलने वाला है और वो dividend का date बहुत दूर नहीं है, सिर्फ 19 फैब को ही ये dividend आपको मिल जाएगा। अगर आप पहले से शेयर पे बने हुए तो डेफिनेटली आपको एक हैंडसम dividend मिल रहा है और स्टॉक का प्राइस एक साल से 300 और 400 के बीच में ही ट्रेड कर रहा है। जी हाँ, अभी इस स्टॉक पे पोजीशन बनाने से आपको dividend 19 तारीख को आप dividend के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। dividend हो सकता है एक वीक के अंदर में आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाए या फिर बाय चेक आप तक पहुंच जाए। ठीक है, तो आप 18 तारीख तक आप इस स्टॉक पे बाइंग कर सकते हैं। जैसा कि आज आप देख पा रहे होंगे आ, कि आज स्टॉक का प्राइस क्या है और लगभग इसकी फोरकास्टिंग क्या है, तो लगभग 71% लोग इसे बाई करने के लिए कह रहे हैं, 16% लोग ऐसे हैं जो इसे सेल करने के लिए कह रहे हैं और होल्ड करने की जो बात आ रही है वो 12%। मतलब होल्ड और बाई ये दोनों मिला दिया जाए तो लगभग 83% का इस स्टॉक का डिटेल्स बनता है। देखिए, कल ही इस स्टॉक पे एक बड़ी अपडेट आई है और HDFC securities की तरफ से ये बाइंग अपॉर्चुनिटी आई है। टारगेट 461 का दिया जा रहा, यहाँ से 10% का अपसाइड मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। 10 फरवरी को फिर से निर्मल बैंक्स इंस्टीट्यूट के तरफ से भी ये बड़े अपसाइड मूवमेंट की गुंजाइश की गई है। चार सौ इक्यानवे रुपये का यहाँ पे भी टारगेट दिया जा रहा है, 18% का अपसाइड मूवमेंट। आप इतना नहीं तो कुछ तो प्रॉफिट ज़रूरी बना सकते हैं। इसीलिए कहता हूँ MARKET MOVER चैनल एक ऐसा चैनल है जहाँ पे आपको पहले फोरकास्टिंग की जाती है स्टॉक के बारे में। अभी स्टॉक कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, किस जोन पे निकलने से इस स्टॉक पे तेज़ी आएगी, ये सारी चीज़ें इस वीडियो पे जानेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, स्टॉक को मैं जब ये आपके पास एक महीने का यहाँ पे टाइम फ्रेम निकालूंगा तो देखिए एक महीने का जो हाई है वो 426 का है और कल स्टॉक ने कहाँ से अपना रिटर्निंग लिया, मतलब ऊपर जाने के बाद लगभग इसी जोन पे आने के बाद इस स्टॉक में क्या आई, प्रॉफिट बुकिंग आई और स्टॉक में देखिए 416 का आपको लेवल देखने को मिला। तो जब तक 426 के ऊपर स्टॉक ना निकल जाए, स्टॉक पे बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी, मतलब वन वे रैली नहीं आएगी और स्टॉक को पोजिशनली होल्ड करने से आपको जो टारगेट्स दिए जा रहे हैं वो टारगेट्स आपको निकल के आएंगे। आप देखिए स्टॉक का दो बार का ये हाई है, तो डबल टॉप आप मान सकते हैं कि दो बार इस टॉप को छूने के बाद स्टॉक पे करेक्शन आया, ठीक है। तो जब तक इस ये स्टॉक ऊपर नहीं निकलेगा, और जिस दिन ऊपर निकल गया 426 से, वॉच लिस्ट पे बना के रखिएगा, ये स्टॉक बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाएगा और आपको साढ़े चार सौ, चार सौ साठ और चार सौ नब्बे तक के टारगेट दिए जा रहे हैं, तो आप वहाँ तक के लिए बाइंग कर सकते हैं। अगर आप 426 पे बाई कीजिएगा तो आपका स्टॉप लॉस 410 और 400, इससे ज़्यादा नहीं, इससे नीचे उस समय आपको नहीं देखने को मिलेगा ये शेयर। तो आप देखिए बीपीसीएल को बहुत अच्छी कंपनी है, इसमें कोई डाउट ना रखिएगा। और अभी जो रिजल्ट आई है वो काफ़ी हैरान करने वाली रिजल्ट्स आई हैं। रिजल्ट्स बहुत ही दमदार रिजल्ट्स आई है, बहुत दमदार रिजल्ट्स आई है। देखिए यहाँ पे आ, कल ही आ, यहाँ पे देखिए रिजल्ट्स की कॉपी जो है वो का हाईलाइट की गई है। 120% का प्रॉफिट जंप किया है, आप सोच के समझ सकते हैं क्या प्रॉफिट इसने हैंडसम निकाल के दिया है। तो देखिए ये दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। देखिए 1500 करोड़ की प्रॉफिट हुई है और ये प्रॉफिट मायने रखती है और ये स्टॉक को ऊपर तक ले जा सकती है। फंडामेंटली स्ट्रांग है, बीपीसीएल को कौन नहीं जानता। तो याद रखिएगा इस शेयर को साढ़े चार सौ, चार सौ साठ के टारगेट के लिए। देखिए अभी तक का जो हाई है वो 450, 460 के आसपास में है, तो यहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है जब 426 को ये क्रॉस करेगा, ठीक है। 426 को क्रॉस करते ही इस स्टॉक पे एक अच्छी खासी मोमेंटम आएगी। तो देखिए इस स्टॉक को एक तो सोलह रुपये का dividend, साथ ही मोमेंटम आई तो एक अच्छा अलग से प्रॉफिट, दोनों ही इस शेयर पे आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट नज़र आएगा। तो बीपीसीएल अपने ट्रेडिंग डेस्क पे ज़रूर शामिल कीजिएगा। 19 तारीख को सोलह रुपये का dividend और बड़े-बड़े टारगेट्स दिए जा रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। इस स्टॉक पे बनने से पहले अपनी खुद की स्टडी एनालिसिस भी कीजिएगा साथ में, और हमने अपना व्यू रखा है इस स्टॉक के रिगार्डिंग, आप अपना व्यू रखिएगा कमेंट सेक्शन पे ज़रूर। Thank you.